जैसे दिन में कितना घंटा पढ़ सकते हो मैक्सिमम बताओ, आप बोलेंगे 24 घंटा। तो ये कोई अचीवेबल है क्या? ये तो थ्योरिटिकल है, कोई अचीव ही नहीं कर सकता। तो जो दिन में आराम वाराम, सोना खाना पीना का समय वो बात कर दे तो, तो 15 घंटा बचता है। ये अचीवेबल है क्या? हाँ, ये प्रैक्टिकल है, करा तो जा सकता है, है ना। अब पास्ट का ट्रेंड देखते हैं, आपका एवरेज दिख रहा है 2 घंटा, पास्ट में 2 घंटा से ज्यादा आप कभी पढ़े ही नहीं है, तो ये हुआ नॉर्मल। तो भविष्य के लिए आपके लिए यही मान ले क्या आप 2 घंटा ही पढ़ोगे? भविष्य के लिए क्या यही मान ले क्या आप 2 घंटा ही पढ़ोगे? तो जवाब है नहीं। क्यों? क्योंकि जरूरी नहीं है जैसा हम भूतकाल में थे, पास्ट में थे, वैसा ही हम भविष्य में होंगे। लेकिन किताब बोलता है नॉर्मल इज बेस्ट। वो एक जमाना था तब बोलते थे, स्टेबल कंडीशंस चलता था बिजनेस में तब बोलते थे, अभी डायनामिक कंडीशन चलता है, तो ऐसा कैसे मान ले कि यही भविष्य का बेस है? It can't be considered as base for future. Base for future, भविष्य अच्छा बनाएंगे ना, इसलिए प्रैक्टिकल को सही बेस माना गया है। प्रैक्टिकल के लिए प्रयास करना चाहिए। अब इसी में एक और परिवर्तन आ गया, एक और चीज ऐड हो गया जो आपको स्पेशली अभी बता देते हैं, वो है capacity based on sales expectation. Capacity based on sales expectation, ये क्या कॉन्सेप्ट है? ये कह रहा है कि आप जिस पीरियड के लिए कैपेसिटी पता कर रहे हैं उस पीरियड का कंडीशंस को फोरकास्ट करिए, ठीक है, forecast conditions of that period and उसका कैपेसिटी का एक्सपेक्टेड वैल्यू ले लीजिए। उस समय क्या हो सकता है, अलग-अलग सिनेरियो के हिसाब से अलग-अलग प्रोबेबिलिटी होगी, मतलब कैपेसिटी होगी, प्रोबेबिलिटी होगी, उसका मल्टीप्लिकेशन करके समेशन ले लीजिए, तो वो एक्सपेक्टेड वैल्यू लेके आप कर सकते हैं, जो नॉर्मल से तो बेटर है, नॉर्मल से तो बेटर है, बट प्रैक्टिकल बेस्ट बेस माना गया है। क्लियर है? I hope you are getting the idea behind this. इसको माथा में बैठाना पड़ेगा, थोड़ा बहुत कंसेप्चुअल चीज होता है ना, तो उसको माथा में रिटेन करना पड़ता है।